महेश्वर तहसील के ग्राम चोली निवासी एक युवक ऑनलाइन ठगी का शिकार हुआ है। शुक्रवार को एसपी ऑफिस पहुंचे युवक ने एसपी सहित साइबर पुलिस को शिकायत कर उसकी राशि दिलाने की गुहार लगाई है। ठगी का शिकार हुए विशाल बिहारी लाल ठाकुर ने बताया कि अट्ठाईस फरवरी को इंडसइंड बैंक से उनका आठ लाख रुपए का ऋण स्वीकृत हुआ था। बुधवार को उन्हें रुपयों की आवश्यकता होने पर जब वह बैंक पहुंचे तो उन्होंने कहा कि बैंक केवल ऋण देती है, आपको राशि के लिए बैंक से संपर्क करना होगा। इसके बाद विशाल ने हेल्पलाइन नंबर से बात की, जिस पर उसे पता चला कि वह केवल एक लाख रुपए निकाल सकता है। हेल्पलाइन से जवाब मिलने के बाद जैसे ही कॉल कटा, कुछ देर बाद उसने चलायमान फोन पर eight nine two seven double four eight seven three eight दूसरा कॉल आया और उसने कहा कि तुम्हारी लिमिट तीन लाख कर देंगे, तुम्हें अपनी उम्र, नाम, जन्म तारीख और ओ टी पी बताना है। इसके आधे घंटे बाद उन्हें मोबाइल पर मैसेज आना शुरू हुआ। विशाल ने बताया उनके खाते से राशि कटने पर जब स्टेटमेंट निकाला तो चार बार में अलग अलग राशि करीब सात लाख पचास हजार रुपए निकाल ली गई। तत्काल इसकी सूचना उन्होंने मंडलेश्वर थाने पर भी दी। विशाल ने बताया कि अप्रैल में उनकी बहन की शादी है, उसकी तैयारियों के लिए ही ऋण लिया था। ऋण स्वीकृति के बाद उस राशि का वे उपयोग नहीं कर पाए और धोखे के शिकार हो गए। विशाल ने धोखे से ली गई राशि वापस दिलाए जाने के लिए एसपी सहित साइबर पुलिस से मांग की है। खरगोन से जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
मैंने साढ़े सात लाख रुपए किसी ने फ्रॉड से निकालने कि ऑनलाइन से। मैं कल ब्रांच आया था खरगोन पैसे निकालने के लिए कैश, तो वहाँ से नहीं निकले। उन्होंने बताया कि यहाँ सिर्फ फाइनेंस होता है। तो फिर मैंने टोल फ्री नंबर पे बात किया कस्टमर केयर से। उन्होंने उससे पूछा कि एक लाइन एक दिन में ट्रांसफ़र कितना हो सकता है ऑनलाइन। तो उनका कहना पड़ा कि एक दिन में सिर्फ फ़ोन पे से एक लाख हो सकता है, और फ़ोन कट गया था। फिर डबल से कुछ फ़ोन आया मेरे पास में और उसने पूछा कि सर आपकी लिमिट बढ़ सकती है, तो आपका नाम और बर्थ डेट बता दो मेरे को, और एक ओ टी पी आएगा वो बताना। पर ओ टी पी आने के पहले फ़ोन काट दिया था। ओ टी पी पूछा तो मैंने फ़ोन भी काट दिया। और आधे घंटे बाद मैसेज आने लगे, फटाफट बैलेंस सभी कट के अकाउंट से पैसे कट गए कट गए।
बैंक का नाम।
इंडसइंड बैंक से लोन लिया था
कितना पैसा निकला?
सात लाख पचपन हज़ार रुपया
कब
एक ही दिन में, आधे घंटे में।
इसकी शिकायत की आपने?
थाने मंडलेश्वर थाने पे आवेदन दिया हुआ है, मंडलेश्वर थाने पे,
कहाँ पर, कब की घटना है?
कल दोपहर की
कल।
कल दो दो से तीन बजे की।
दो से तीन बजे के बीच की बात है।
अभी क्या मांग की आपने एसपी ऑफिस में?
मांग यही है हमारी कि कार्रवाई की जाए इसको।
अरे कार्रवाई की जाए और वापस हमको हमारा पैसा मिल जाए।
क्या नाम है आपका?
विशाल ठाकुर चोली।
कहाँ रहते हो?
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।